अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स। लास्ट क्लास में हमने एक्सरसाइज 2.7 के मैंने आपके सामने दो सवाल कराए थे, क्वेश्चन नंबर फाइव और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्वेश्चन नंबर टेन मैंने आपको होमवर्क के लिए दिया। अच्छा, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में थोड़े से प्रॉब्लम्स आ गए थे, बहुत ज़्यादा डायरेक्ट डायरेक्ट किया था, तो आज मैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व आपको फिर से समझा देता हूँ ताकि आपको थोड़ी और कन्फ्यूजन क्लियर हो जाए उसकी। सही है, उम्मीद है क्वेश्चन नंबर टेन सब लोगों ने घर से कर लिया होगा, नहीं किया तो कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर टेन इंपॉर्टेंट है, जो मैं आपको घर से करने के लिए दूंगा वो आप मैं ज़्यादातर एग्जाम में देता हूँ, तो एक तौर पे ये हिंट ले लें, क्या पता जो मैं आपको करा रहा हूँ वो ना आए एग्जाम में, लेकिन ऐसी बात भी नहीं है कि ये आए, ये आ, ये आए ही ना एग्जाम में, कि आप कर रही ना प्रैक्टिस। खैर, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को हम वापसी देखते हैं। सही है, गौर से देखिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सवाल क्या था, टू वन सिक्स की power two upon three, twenty five की पावर वन अपॉन टू और वन अपॉन ट्वेंटी फाइव की power minus three upon two, और बाहर क्या चल रहा है, अंडर रूट। सही, सबसे पहले तो आपको पता है सबको करेंगे किसमें, सबको करेंगे हम एक एक नंबर में ब्रेक। टू वन सिक्स को कर दिया हमने सिक्स की पावर थ्री में ब्रेक, सही है। अपना ट्वेंटी फाइव को कर दिया फाइव की पावर टू में, और डिवाइड वाला ट्वेंटी फाइव को भी कर दिया फाइव की पावर टू में। डिवाइड वाले minus three upon two one के साथ भी था, ट्वेंटी फाइव के साथ भी था, तो मैंने दोनों को अलग अलग कर दिया। आप गौर से देखो, दोनों को मैंने क्या क्या कर दिया, अलग अलग कर दिया। अब वन के साथ भी है, फाइव के साथ भी है, सही है। ये थ्री से ये थ्री कैंसिल, सिक्स की पावर टू बचा। ये टू से ये टू कैंसिल, फाइव की पावर वन, फाइव की पावर वन बचा। और वन तो पता है वन ही होता है, भले नेगेटिव में पावर पॉजिटिव में पावर वन तो वन होता है भाई, सही है। और ये फाइव की पावर क्या आ जाएगी नीचे, टू से टू कैंसिल हुआ, माइनस थ्री, माइनस थ्री है, हमें पॉजिटिव में चाहिए होती है, ऊपर चली जाएगी पावर तो क्या हो जाएगी, प्लस थ्री, फाइव की पावर प्लस थ्री बचा। अब ऊपर एक फाइव है, नीचे तीन फाइव है, एक में से तीन गए कितने बचेगा, दो बचेगा। तो क्या आया, सिक्स की पावर टू डिवाइडेड बाय फाइव की पावर टू। यहाँ पे गौर से देखो, फाइव से ये फाइव कैंसिल हुआ, क्या आया, सिक्स की पावर टू डिवाइड बाय फाइव की पावर टू। सिक्स की पावर टू आपको पता है क्या होता है, थर्टी सिक्स। फाइव की पावर टू आपको पता है क्या होता है, ट्वेंटी फाइव, सही है। तो ये thirty six divide by twenty five बचा और बाहर under root as it is चल रहा है। अब आपको पता है अंडर रूट, अंडर रूट का टेबल भी मैंने आपको लिखवाया था, इसमें है नहीं मेरे पास, वरना आपको शो करा था, लेकिन मैंने आपको दिखाया था। याद करें, फोर का अंडर रूट टू होता है, सिक्सटीन का अंडर रूट फोर होता है, नाइन का अंडर रूट थ्री होता है। इसी तरह थर्टी सिक्स का अंडर रूट होता है सिक्स और ट्वेंटी फाइव का अंडर रूट होता है फाइव। क्यों? आपको याद होगा अंडर रूट बचपन में पढ़ता, थर्टी सिक्स का मतलब क्या है, six multiply by six, six multiply by six यानी कि दो है तो पावर वन अपॉइंट टू होती है, सिक्स की पावर टू, टू से टू कैंसिल। रूट का मतलब क्या होता है, पावर वन अपॉइंट टू। तो थर्टी सिक्स को हम सिक्स की पावर टू भी लिखें तो वन अपॉइंट टू है, टू से टू क्या हो जाएगा आपका, कैंसिल हो जाएगा। और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव है, फाइव की पावर टू है, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ पर क्या बच जाएगा, सिक्स अपॉन फाइव, सही है। अब आता है एक रूल, बहुत इंपॉर्टेंट रूल है, याद रखना है आपने, सही है। एक मिनट, बहुत इंपॉर्टेंट रूल है ये। सिक्स अपॉन फाइव, यहाँ पे गौर से देखें, न्यूमिनेटर है ग्रेटर देन डिनोमिनेटर। न्यूमिनेटर क्या होता है? जो ऊपर टर्म होती है। डिनोमिनेटर क्या होता है? जो नीचे टर्म होती है। न्यूमिनेटर है ग्रेटर देन डिनोमिनेटर। एक बात याद रखना मैथ्स में, जिस तरह मैथ्स में रूल होता है, अगर आप एक चीज़ मल्टीप्लाई कराओगे दूसरी चीज़ डिवाइड कराओगे, एक चीज़ प्लस कराओगे दूसरी चीज़ माइनस कराओगे, ये रूल है ना, ये छोटे मोटे मैथ्स के रूल है, सबको पता है। इसी तरह एक रूल है मैथ्स का कि न्यूमिनेटर जब भी डिनोमिनेटर से ग्रेटर आ जाए तो हम होल नंबर की फ्रैक्शन की फॉर्म में लिखते हैं। होल नंबर की फ्रैक्शन का फॉर्म जैसे ये लिखिए, one whole number one upon five, two whole number three upon two, इस तरह इसको हम कहते हैं होल नंबर वाली फ्रैक्शन की फॉर्म। सही है। तो अब सिक्स अपॉन फाइव है, इसको हम कन्वर्ट करना पड़ेगा होल नंबर वाली फ्रैक्शन की फॉर्म। ये मैंने कन्वर्ट किया भाई किस तरह, देखो सिक्स डिवाइड हो रहा है किससे, फाइव से डिवाइड हो रहा है, सही है। फाइव वन ज़ा फाइव आ गया तो वन रिमाइंडर बचा। अब इसको लिखते किस तरह है, ऊपर से लेके चलते हैं, ये है वन, ये आ जाता है इस तरफ साइड पे जो लिखा हुआ है, सही है। वन, ये है वन, एक और ऊपर ही आ जाता है, ये वाला वन आ जाता है ऊपर, और ये फाइव डिवाइड में ही रहता है। तो इसको हम किस तरह लिखते हैं, one whole number one upon five, one whole number one upon five. अगर मैं इसको वापसी वापसी लिखना चाहूँगा नॉर्मल फॉर्म में तो किस तरह होगा, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव प्लस वन सिक्स, तो वापसी सिक्स पॉइंट फाइव बन जाएगा। तो बात तो वही हुई ना, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ा, इसलिए इसका आंसर क्या होगा, one whole number one upon five. अच्छा, अगर आप यहीं तक आंसर छोड़ दोगे सिक्स अपॉन फाइव तो क्या नंबर कटेंगे? बिल्कुल कटेंगे। ये सवाल होते हैं पाँच नंबर के, आपका एक नंबर कटेगा, आपको चार नंबर मिलेंगे अगर आपने सिक्स अपॉन फाइव तक छोड़ा तो। पूरे पूरे करने हैं आपने। ये आएगा क्या answer, one whole number one upon five. आ रही है बात समझ में, कोई इशू तो नहीं? अब आगे बढ़ते हैं। आज हम करने जा रहे हैं बहुत इंपॉर्टेंट सवाल जो कि बहुत दफ़ा आ चुके हैं एग्जाम्स में भी, क्वेश्चन नंबर इलेवन। सही है, क्वेश्चन नंबर इलेवन हम करने जा रहे हैं। क्या है फोर की पावर एन, थोड़ा अजीब सा लग रहा है, लग रहा होगा मुश्किल है, लेकिन है बहुत आसान सवाल। सही है, गौर से देखिए। अब फोर की पावर एम, इसको मैंने ब्रेक कर दिया टू की पावर टू में। जाहिर सी बात है, पहला स्टेप क्या है टू पॉइंट सेवन का भाई, सबसे पहले हम नंबर्स को ब्रेक करेंगे। अगर स्क्वायर या क्यूब में ब्रेक हो रहा है उसमें ब्रेक करो, अगर किसी में ब्रेक नहीं हो रहा है सिंपल मल्टीप्लिकेशन वाली फॉर्म में ब्रेक कर दो। सही है, फोर की पावर एम, ये क्या हो जाएगा टू की पावर स्क्वायर। सही है, फिफ्टीन, फिफ्टीन के सिर्फ एक ही टर्म में फाइव मल्टीप्लाई बाय थ्री या थ्री मल्टीप्लाई बाय फाइव एक ही बात है, तो मैंने फिफ्टीन को ब्रेक कर दिया फाइव मल्टीप्लाई बाय थ्री में। सही है, नाइन है, नाइन क्या होता है थ्री का स्क्वायर, तो मैंने इसको ब्रेक कर दिया थ्री के स्क्वायर में। टेन है, टेन क्या होता है फाइव टू ज़ा टेन या टू फाइव ज़ा टेन, एक ही बात है। बाहर पावर एज इट इज़ लिखी जा रही है, यहाँ देखो ऊपर पावर एम है, यहाँ power four M minus two N plus one है, यहाँ power N minus two M है, ऊपर पावर एज इट इज़ लिखी जा रही है। और ये ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव क्या होता है फाइव का स्क्वायर है, ऊपर पावर एज इट इज़ लिखी गई। आई बात समझ में? अब इस ब्रैकेट्स को हम खोल देते हैं। अभी तो ब्रैकेट्स के अंदर दिया ना, सबको ब्रेक किया, ब्रैकेट्स को अब हम खोल देते हैं। ये टू एम से मल्टीप्लाई हुआ, टू एम आ गया, ये है टू की पावर टू एम, सही कैंसिलेशन हो रही है अभी देख लेते हैं। फाइव, अब ये four m minus two n plus one, ये फाइव के साथ भी है और ये थ्री के साथ भी है, तो मैंने दोनों को अलग अलग कर दिया। यहाँ देखो दोनों को अलग अलग कर दिया, सही। अब ये क्या है, थ्री की पावर टू, तो ये टू बाहर वाले पावर से, ये टू बाहर वाली पावर से क्या हो गया, मल्टीप्लाई हो गया, तो ये क्या हो जाएगा two n minus four m, क्यों टू टू दा क्या होता है फोर, और ये टू एन से मल्टीप्लाई हुआ तो two n minus four m. आई बात समझ में? डिवाइड वाली टर्म में आ जाओ। अब फाइव मल्टीप्लाई बाय टू की पावर क्या है टू एम, अब ये फाइव के साथ भी है और टू के साथ भी है, देखो ये फाइव के साथ भी लिख दिया, ये टू के साथ भी लिख दिया, और ये क्या है फाइव की पावर टू और बाहर पावर क्या है एम माइनस एन। अब ये टू एम माइनस क्या हो जाएगा टू एन, ये दोनों आपस में क्या हुए मल्टीप्लाई हो गए, तो two m minus two m. अब गौर से देखो ये टू की पावर टू एम था, ये भी टू की पावर टू एम था, दोनों डिवाइड में, ऑब्वियस सी बात है कैंसिल हो गए। आई बात समझ में? अब एक और रूल है आप मैथ्स में याद होगा, बेस सेम पावर क्या होती है हमेशा ऐड होती है, ये सबसे पहले मैंने आपको बताया है। तो ये थ्री, ये थ्री बेस सेम है, पावर क्या हो गई, अभी इसको छोड़ दो, इन तीनों को छोड़ दो, बेस सेम थ्री और थ्री, पावर क्या हो गई ऐड हो गई है, देखो पूरी पावर ऐड हो गई है, four m minus two n plus one as it is, उसके बाद two n plus two n minus four m, पूरी पावर्स क्या हो गई ऐड हो गई। जो कैंसिल हो रही थी वो उसको कैंसिल कर दी, किस तरह, ये फोर एम, ये माइनस का फोर एम कैंसिल, ये माइनस का टू एन, ये प्लस का टू एन कैंसिल, क्या बचा सिर्फ थ्री की पावर वन। अब ये फाइव वाले में आओ, ये क्या है four m minus two n plus one, ये दो नीचे है, इसको मैं शिफ्ट कर दिया ऊपर की तरफ, क्यों, base same power add obvious सी बात है, इसलिए मैंने इसको ऊपर की तरफ शिफ्ट कर दिया। तो ये अपना two m minus two n था, साइन चेंज हो गई, minus two m plus two n, यहाँ पे two m minus two n था, गौर से देखो यहाँ पे क्या था two m minus two n, अब जब मैं इसको ऊपर लेके गया तो पावर क्या हो गई माइनस चेंज हो गई, ये प्लस वाली साइन माइनस में हो गई, minus two m plus two n, और ये माइनस वाली साइन प्लस में हो गई, टू एन हो गई। आई बात समझ में? और ये टू एम भी है, ये भी ऊपर गया तो माइनस टू एम हो गई। आई बात समझ में? आपकी मर्जी, आप चाहो तो एक एक स्टेप करके कर लो या अलग अलग करके कर लो। अब चूंकि एक साथ हो रहा था तो मैंने कर दिया। आपके बेसिक कॉन्सेप्ट अब तो क्लियर हो चुके होंगे, लाजमी सी बात है, तो आपको ये सब डायरेक्टली करना आना चाहिए। बेफालतू के स्टेप्स आपको करने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा मत समझना कि एग्जाम में आप जितने ज़्यादा स्टेप्स करते रहोगे उतने ज़्यादा आपको मार्क्स मिलते रहेंगे। बेफालतू के स्टेप्स आपने अपनी मर्जी से इंक्रीज करने की ज़रूरत नहीं है, इसके कोई एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं होते। जो आपने टू द पॉइंट बताना होता है ना, टू द पॉइंट सॉल्व करना होता है, उसी के बस मार्क्स होते हैं। ये मत समझो कि एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा स्टेप कर दिया तो मुझे एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे या पूरे पूरे पाँच नंबर मिलेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। आ रही है बात समझ में? तो क्या कह रहा था मैं, ये थ्री की टर्म पूरी कैंसिल हो गई, क्या बची थ्री की पावर वन, तो यहाँ डिवाइड में देखो थ्री की पावर वन बची, सही है, डिवाइड में नहीं मतलब मल्टीप्लाई में, सही है। अब ये तीन बेस सेम है, पावर सबको क्या कर दिया, ऐड कर दिया। किस तरह, ये four m minus two n plus one, ये तीन चीज, minus two m plus two n और माइनस टू एम। आई बात समझ में? ये थ्री एज इट इज रहा, जो पूरा कैंसिल हो गया था, सिर्फ वन पावर बची थी। ये माइनस का टू एन, ये प्लस का टू एन कैंसिल हो गया, सही है। यहाँ पे देखो क्या बचा, four m minus two m और माइनस टू एम, ये क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस, तो टू प्लस टू क्या होता है, फोर, ये भी बन गया फोर एम, लेकिन माइनस का क्योंकि साइन माइनस की है। ये क्या बन जाएगा, four m minus four m plus one. अब ये फोर एम प्लस का, ये फोर एम माइनस का, ये भी कैंसिल हो गया, क्या बचा, फाइव की पावर वन। तो यहाँ पे थ्री ऑलरेडी चल रहा था, फाइव की power one multiply by three, five multiply by three क्या होता है, फिफ्टीन। तो आपका आंसर क्या आया, फिफ्टीन। तो इस पूरे बड़े से सवाल का इसका आंसर क्या है, छोटा सा सिर्फ फिफ्टीन आंसर आया। आई बात समझ में? इस तरह हम सॉल्व करते हैं एक्सरसाइज 2.7, सही। बस आज की क्लास यहीं तक रखते हैं बॉयज़ एंड गर्ल्स। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में हम एक्सरसाइज 2.7 कोशिश करेंगे कंप्लीट हो जाए, और ये जो बीच वाले सवाल मैंने नहीं करा है इसको अगली क्लास में हम कवर कर लेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़।